के रोज़ एक ही जैसा काम करके हम बोर हो जाते हैं, लेकिन एक ही जैसा काम अगर tips के थ्रू करें ना, काम एकदम हमारा आसान हो जाएगा और हम बहुत सारा पैसे का भी बचत कर पाएँगे। ऐसे ही छोटे छोटे tips शेयर करने वाली हूँ फ्रेंड, जो tips आपको डेली लाइफ को और भी ज़्यादा आसान बना देगा। तो चलिए tips हम देख लेते हैं। पहला जो tips है बेलन चकला को लेकर। बेलन चकला तो हम सभी लोग ही यूज़ करते हैं रोटी बनाने के लिए, लेकिन जो पाँच छः दिन हो जाता है ना, बेलन चकला एकदम से गंदा हो जाता है, बैक्टीरिया वायरस इसमें आ जाता है। तो किस तरह से इसको हम क्लीन करके रखें जो एकदम बेल, बेलन चकला नए जैसा हो जाएगा। इसके लिए क्या करना होगा, मैंने एक बर्तन ले लिया है, बर्तन में डाल रही हूँ गर्म पानी। गर्म पानी मत लीजिएगा, गुनगुना गर्म पानी ले लीजिएगा। फिर इस पानी में एक चम्मच नमक, आधा चम्मच बेकिंग सोडा डालकर मिला लेंगे। फिर जो हमारा गंदा हो गया बेलन चकला है ना, इस तरह से हम गर्म पानी में इसको डुबो कर रख देंगे एक मिनट के लिए। दोनों तरफ ही हमें एक एक मिनट के लिए इस तरह से डुबो कर रखना पड़ेगा। दोनों साइड जब हम अच्छे तरीके से डुबो कर रख देंगे ना, तो देखिएगा अपने आप ही बेलन चकला क्लीन हो जाएगा हमारा। थोड़ा सा भी जो गंदगी है, मैं पॉन्स का यहाँ पर स्कॉच ब्राइट यूज़ करके इस तरह से स्क्रब कर लेंगे। फिर पानी की मदद से इसको वॉश करके दिखा रही हूँ, देखिए कितना अच्छे तरीके से क्लीन हो गया है हमारा बेलन चकला। बेलन चकले को अच्छे तरीके से पानी की मदद से वॉश करने के बाद कोई कपड़ा से ज़रूर पोंछ कर रखिएगा और इस तरह से क्लीन करने के ना बाद ना बहुत ही अच्छे तरीके से क्लीन होता है। अगला जो tips है देख लेते। चावल तो हम सभी लोग ही खाते हैं। मार्केट से जो महंगा महंगा चावल हम खरीद कर लेकर आते हैं ना, कई बार देखा जाता है बहुत ही ज़्यादा डुप्लीकेट चावल भी आ गया है, प्लास्टिक का चावल। तो हम कैसे उसको देखेंगे जे कौन सी चावल असली है और कौन सी चावल डुप्लीकेट। इसके लिए एक tips आप अप्लाई कर सकते हैं, बहुत ही आसान से आप समझ जाएंगे जे ये डुप्लीकेट चावल है और ये असली चावल है। इसके लिए चलिए गैस के पास हम चला जाते हैं। क्या करेंगे, गैस को ऑन कर देंगे और थोड़ा सा चावल गैस के ऊपर, आग के ऊपर इस तरह से डाल देंगे। इस तरह से डालने से क्या होगा, अगर हमारा चावल डुप्लीकेट हो जाएगा ना, डुप्लीकेट अगर होगा तो चावल एकदम से चिपक जाएगा, गलना शुरू हो जाएगा। अगर आपका चावल डुप्लीकेट नहीं है, ओरिजिनल चावल है, तो देख सकते हैं एकदम से छाई हो रहा है। देखिए मैं गैस बंद करके भी दिखा रही हूँ, थोड़ा सा ठंडा होने के बाद दिखाऊंगी। अगर प्लास्टिक का चावल है एकदम से चिपक जाएगा हाथों में। देखिए मैं हाथों में लेकर अगर इस तरह से उसको करूँगी ना, उंगली की मदद से एकदम से बारीक तरीके से हमारा चावल जो है ना गुड़ा हो जाएगा। देखिए पाउडर बन जा रहा है। ये अगर प्लास्टिक का होता तो चिपक जाता गैस का बर्नर में। इस तरह से आप भी ये tips का अप्लाई करके समझ सकते हैं आपका जो चावल है या प्लास्टिक का चावल है या ओरिजिनल चावल है। चलिए नेक्स्ट टिप हम देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप जो है गैस के बर्नर को ले खाना पकाते हैं जब गैस में ना देखा जाता है गैस के बर्नर के साइड से ना आग निकलते हैं, हम ध्यान नहीं देते। अगर इस तरह से आग निकलते रहते हैं ना तो बहुत सारा गैस हमारा जो है नष्ट होता है। तो किस तरह से घर पर ही हम इसे ठीक कर सकते हैं। कई बार होता है गैस बर्नर जो है ना बहुत साल पुराना हो जाता है, जिसके कारण जो बर्नर है क्षय होना शुरू हो जाते हैं, जिसके कारण गैस निकल जाते हैं। अगर हम थोड़ा सा कोलगेट, मैं यहाँ पर कोलगेट यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो कोई भी वाइट कलर का टूथपेस्ट यूज़ कर सकते हैं। बर्नर के चारों साइड में इस तरह से कोलगेट लगा देंगे तो क्या होगा, गैस लीक नहीं करेगा। इस तरह से अच्छे तरीके से लगा लेंगे। फिर बर्नर को क्या करेंगे, सेट करेंगे। सेट करने के बाद आग जला कर भी दिखा रही हूँ। देखिए अब थोड़ा सा भी आग बाहर नहीं निकल रहे हैं। तो आप भी ये tips का अप्लाई कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका जो हर हर महीने गैस नष्ट होता है ना, उससे आपका बहुत ही फ़ायदा होगा, लंबे टाइम के लिए गैस यूज़ कर पाएंगे। अगला tips हम देख लेते हैं। गर्मियाँ तो सीजन आ गया है, हम जो इस तरह का नए कपड़ा पहनते हैं ना, देखा जाता है एक ही दो दिन पहनने के कारण कपड़ा से बदबू आने लगता है, एकदम से सीलन आ जाते हैं। तो अगर हम रोज़ रोज़ इस तरह के कपड़े को क्लीन करेंगे ना पानी की मदद से, तो क्या होगा, कपड़ा का कलर जो है एकदम से ख़राब हो जाएगा। तो किस तरह से बिना कोई वॉश किए हुए ही हम कपड़े को एकदम से इस्त्री जैसा कर सकते हैं और जो सारे बदबू है वो भी चला जाएगा। मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक छन्नी। छन्नी के अंदर डाल दूंगी एक चम्मच के करीब बेकिंग सोडा और आधा चम्मच पाउडर, कोई भी टेलकम पाउडर ले लीजिएगा। फिर क्या करेंगे, छन्नी की मदद से ना सारे कपड़े को इस तरह से रिंकल कर देंगे। छन्नी इसलिए मैं ले रही हूँ, छन्नी की मदद से अगर हम इस तरह से बेकिंग पाउडर और पाउडर को देंगे ना तो हर जगह आसानी से पहुँच जाएगा, को, कोई भी जगह पे ज़्यादा या कम नहीं गिरेगा। क्या करेंगे, एक कपड़ा की मदद से इस तरह से जो बेकिंग पाउडर हमने और टेलकॉम पाउडर लिए थे ना, सारे कपड़े में इस तरह से झाड़ लेंगे। तो आसानी से क्या होगा, बाहर निकल जाएगा सारे और जो बदबू है ना वो भी चला जाएगा। बेकिंग पाउडर एब्जॉर्ब कर लेगा सारे बदबू को। फिर क्या करेंगे, मैं ले रही हूँ एक बटल बटल को जो पानी है ना, मैं फ्रिज में रख दिए थे, पानी एकदम से ठंडा। फिर उस ठंडे पानी का बोतल को इस तरह से कपड़े ऊपर हम अगर प्रेस करेंगे ना तो सारे जो सीलन है कपड़े में वो आसानी से चला जाएगा और हम कोई भी प्रेस की मदद बिना ही कपड़े को प्रेस कर पाएँगे। अगला tips हम देख लेते हैं। हमारे सभी के घर में तो kitchen टॉवल हम यूज़ करते हैं। कभी जो kitchen में काम करते हैं हाथ गंदा हो जाता है, इस तरह के तवाले के मदद से हाथ को क्लीन कर लेते हैं। लेकिन जो हम तवाले को इस तरह से टांग कर रखते हैं ना, कई बार देखा जाता है बार बार टवाले जो है ना नीचे गिर जाते हैं। मैंने ले लिया है एक पुराना चूड़ी, कोई भी मेटल का पुराना चूड़ी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर क्या करेंगे, हमारे जो टवाले हैं ना, टवाले को क्या करेंगे, तवाले को मैं इस तरह से फोल्ड करके ले रही हूँ। देखिए मेरा तवाले यहाँ पर बड़ा है, इसके लिए मैं दो फोल्ड करके इसको ट्रायंगल शेप में फिर फोल्ड कर लेंगे तो छोटा हो जाएगा तवाले और देखने में भी बढ़िया लगेगा। फिर हमारे जो चूड़ियाँ है ना, चूड़ियों को क्या करेंगे, तवाले के अंदर इस तरह से हमें डालना पड़ेगा। फिर क्या करेंगे, ले लेंगे एक सेफ्टी पिन। सेफ्टी पिन की मदद से तवाले को इस तरह से पिन अप कर लेंगे। देख सकते हैं इसी तरह से हमें तवाले को रेडी करना होगा। फिर क्या करेंगे, हमारे जो kitchen एरिया में हैंग करने की जगह है ना, उस जगह पे हम तवाले को रख देंगे। इससे क्या होगा, जब भी बच्चे वगैरह खींचेंगे या हम जब भी हाथ पोछेंगे ना, तवाले बाहर नहीं निकलेगा, एकदम से फिक्स्ड रहेगा और देखने में भी बढ़िया लगेगा। तो चलिए अगला tips हम देख लेते हैं। अगला जो tips है इस तरह को पैंट को लेकर, हमारे घर में जो लेगिंग्स पैंट आते हैं या छोटे बच्चा के जो नए पैंट आते हैं ना, इस का जो गार्डर है या इलास्टिक है बहुत ही ज़्यादा टाइट होता है। छोटे बच्चे इस तरह इसलिए नए कपड़ा एकदम से पहनने के लिए ना करती है, रोना शुरू कर देती है, क्योंकि छोटे बच्चे अगर नए कपड़ा पहनेंगे ना, कमर में निशान आ जाता है, ब्लड अच्छे तरीके से। अगर हम इस तरह का कोई बाल्टी ले लेंगे, फिर जो नए हम पैंट खरीद कर लेकर आते हैं ना, उस पैंट को इस तरह से बाल्टी में लगा कर रख देंगे इसको पाँच छः घंटे के लिए, तो जो कमर का इलास्टिक या गार्डर है ना वो लूज़ हो जाएगा। बच्चे भी आराम से पैंट को पह, अगर पहनाएंगे ना तो रोने नहीं लगेगा और कमर में भी दर्द नहीं होगा, कोई भी निशान नहीं आएगा। तो ज़रूर ये tips आप भी अप्लाई कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको भी फ़ायदा होगा। अगर समय नहीं है पैंट को कोई भी बाल्टी में पहनाने के, तो क्या करेंगे, तो आप ये tips की अप्लाई कर सकते हैं। जो छोटे बच्चे को पैंट हो ना, बहुत ही ज़्यादा टाइट होता है गार्डर या इलास्टिक, इसको इस तरह से फोल्ड करके दीजिएगा। इस तरह से कमर में अगर आप गार्डर को फोल्ड करके पहनाएंगे ना, तो भी कोई दर्द नहीं होगा, कोई भी निशान नहीं होगा, बच्चा खुशी-खुशी नए कपड़े भी पहन चाहेंगे। तो tips अच्छे लगे तो अप्लाई करना, अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर ये टिप शेयर करना।